दोस्तों अगर आप भी ड्रीम 11 अप्लिकेशन का यूज़ करके अपने टीम बनाकर लाखो करोड रुपे कमाना चाहते हैं तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि कैसे आपको ड्रीम 11 अप्लिकेशन का यूज़ करना है क्योंकि दोस्तों मुझे याद है कि कुछ टाइम पहले ना बहुत सारे विनर हमारे जो स्टेट है उत्राघंड यहां से बहुत सारे विनर निकल चुके हैं जिन्होंने एक करोड रुपे यहां पर जीते हैं ड्रीम 11 अप्लिकेशन में और हमारे जो डिस्टी कहना हमारा जो जिला है वहां पर भी परसन है धिरेंदर रावजी उन्होंने भी भाई कुछ टाइम पहले ही एक करोड रुपे जीते हैं तो कैसे आपको ड्रीम 11 में टीम बनानी है कैसे आपको जीतना है क्या-क्या आपको प्लानिंग करनी चीए ताक कि आपके जीतने की चांसे जादा र रहेगा दूस्तों ड्रीम 11 एप्लिकेशन का करने से पहले मैं आपको कुछ चीजे बता दूँ सबसे पहली चीज कि ड्रीम 11 इंडिया में लीगल एप्लिकेशन है और ये गूगल प्ले स्टोर भी अवेलबल है साथे आप में दूस्तों मैं आपको कुछ चीजे ब राजियों में फिलहाल जो है यह बैन है लेकिन इसके अलावा अगर आप अधर स्टेट में रहते हैं किसी और राजियों में रहते हैं तो आप आसानी से को ध्यान लगना बहुत ज़रूरी है तो चलिए आप जानते हैं कि कैसे आपको ड्रीम 11 अप्लिकेशन पर अकाउंट बनाना है कैसे टीम बनानी है और कैसे पैसे जीतने हैं सबसे आप वीडियो के डिस्कुप्शन में जाएंगे वहां पर मैं अप्लिकेशन का लिंक दे दू करेंगे यहां पर आपके सामने भासा को सलेक्क करने का प्सुंट आ जहेगा आपको अपनी भासा का हो सलेक्क करना है इंग्लिस हिंदी कनड़ा तो जो भी आप भासा रखना चाहते हैं सलेक्क करेंगे उसके बाद निचा से continue अब आपको यहाँ पर जो है invite code हमारा enter कर लेना है invite code की detail आपको वीडियो की discussion में मिल जाएगी आप वहाँ पर देखकर invite code यहाँ पर enter कर लेंगे उसके बाद अपना mobile number को आप यहाँ पर enter कर देंगे उसके बाद यहाँ पर आपको एक box नजर आएगा इस box को आप टिक कर लेंगे करेंगे अब आपका dream 11 application पर account बन चुका है dream 11 में आप अलगवर टाइप्स के match खिल सकते हैं जैसे कि यहाँ पर cricket match है football match है कबटी है basketball है और यह बहुत सारे आपको यहाँ पर games मिल जाएंगे जिसको आप play करके अपने team बना कर पैसे जीत पाएंगे तो अब ही जिसे हमें cricket match खिलना है तो हमने cricket को select करके रखा हुआ है उसकी बाद आप आएंगे upcoming matches तो जितने भी आने वाले matches है वो सारे की सारे details आपको यहाँ पर नजर आगी आप जिस भी team के साथ match बनाना चाहते हैं अपने team बनाना चाहते हैं तो जो 50 रुपे की यहाँ पर entry fees है वो मातर आपको 5 रुपे मिल रही है यानकि 45 रुपे का आपको discount मिल रहा है और 5 रुपे लगाने पर आप 45 करोड रुपे तक जीत सकते हैं यहाँ पर dream 11 की तरब से अलग-अलग types के यहाँ पर जो है group बनाए गए है यानकि टीम मनाई गई है जिसमें आप जो है अलग-अलग वासी जीत सकते हैं जैसे मानके चलिए यह 45 करोड की टीम है इसमें किलिक करूँगा तो आप देखीगा जो यहाँ पर first winner रहेगा उसको 1.5 करोड रुपे 1.50 लाग रुपे मिलेंगे जो second winner रहेगा उसको 40 लाग, जो third winner रहेगा उसको 15 लाग तो यहाँ पर सारी की सारी आपको detail मिल जाएगी कि किस winner को कितना पैसा मिलने वाला है यहाँ पर back आते हैं और भी यहाँ पर बहुत सारे team है तो आप जिसमें भी लगाना चाहते हैं आप select करेंगे तो आभी हमें 45 करोड वाले contrast में लगाना है तो हमने select करिया उसके बाद यहाँ पर हम करेंगे join अब आपको सबसे पहले यहाँ पर अपना verification complete कराना होगा तो verification आप अपना आधार number से या फिर आप जो है अपने document के upload कर सकते हैं voter ID तो select करने के बाद आप यहाँ पर upload image पर click करेंगे अगर आपकी file PDF में है तो आप इसको PDF में भी upload कर सकते हैं तो अब फिलाल हम यहाँ पाद जो है upload image के उपर click करेंगे यहाँ पर हमारी voter ID card है हम इसको select करेंगे उसके बाद आप उपर से score done कर देंगे अभी हमारा document यहाँ पर load हो रहा है तो आप थोड़ा से यहाँ पर wait करेंगे अभी यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो आपके document का front side का photo है वो upload हो चुका है अब आपको back side का photo upload करना है तो दुबारा यहाँ पर upload image पर click करेंगे और दुबारा से select करेंगे यहाँ पर अपने document को back side का दुबारा done कर देंगे तो हमारा यहाँ पर document का verification complete हो चुका है अब आप देखीगा यहाँ पर आपको कैसे point मिलते हैं एक run पे 1 point, एक picket पे 25 point, एक catch पे आपको 8 point मिलते हैं तो आपको team select करनी है इसके लावा मैं आपको और भी चीज़ों के points बताऊँगा जैसे कि catch के कितने point मिलते हैं, run के कितने points मिलते हैं तो यहाँ पर हमें click करना है create team दोस्तों हमें एक team यहाँ पर अपनी बनानी है अमान के चले कि दो team यहाँ पर खेलती है तो यहाँ पर आपको देखेंगे wicket keeper है WK तो wicket keeper में आप कितने wicket keeper रखना चाहते हैं आप select कर सकते हैं और याद रखे का जो भी आप team बनाते हैं आपको सबसे बले research जरूर करनी है ध्यान से आपको knowledge होना चाहिए ध्यान से समझ के आपको team बनानी है तो जैसे यहाँ पर battler है समसन है तो यहाँ पर मैंने select किया दो आप चाहे तो दो से ज़्यादा भी कर सकते हैं और एक भी यहाँ पर select कर सकते हैं उसके बाद आप से पूझे का कि आप batsman कितना रखना चाहते हैं तो आप batsman के उपर जाएंगे और यहाँ पर आपको बहुत सारे batsman मिलेंगे जो भी आपको लगता है आप उसको अपने हिसाब से select कर लेंगे उसके बाद all rounder के उपर आपको आना है और यहाँ पर आप जो है all rounder जो batting भी करते हैं और balling भी करते हैं आप kin-kin को रखना चाहते हैं आप यहाँ पर अपने हिसाब से select कर लेंगे उसके बाद baller आप रखना चाहते हैं balling में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे baller आपको यहाँ पर नज़र आएंगे तो जिनको भी आपको टीम में लेना है आप इस तरह के से ले लेंगे तो अभी हमने एक टीम अपनी बना ली है और कुल मिलाकर हमारा इस तरह के से 11 मेंबर की हमारे टीम बन चुकी है अगर आप अपने टीम को प्रिव्यू करना चाहते हैं यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर जो भी हमने टीम बनाई थी वो आप दीख सकते हैं कि हमने यहाँ पर 11 खिलाड़ों की टीम बनाई है तो चलिए हम इसको यहाँ से कट करेंगे और उसके बाद करेंगे नेक्स्ट के उपर क्लिक नेक्स्ट टन के बाद यहाँ पर आपको सब सब चले सरेक करना होगा कि आप कैटन किसको रखना चाहते हैं और वोइस कैटन किसको रखना चाहते हैं इस बाद का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप किसी को यहाँ पर कैटन बनाते हैं तो उसकी आपको दुगने पोइंट मिलेंगे और अगर आप किसी को voice captain बनाते हैं उप कप्टान तो उसके आपको यहाँ पर देड़ गुना point मिलेंगे अमान के चली यहाँ पर मैं betler को रखता हूँ तो betler के मुझे अगर मान के चलो इन्होंने 100 point earn किये तो मुझे इसके 200 point मिलेंगे और इसके लावा voice captain को किसको रखना है आपको तो जिसको भी आप रखना चाहते हैं select करेंगे अगर यहाँ पर 100 point earn करते हैं तो यहाँ पर मुझे 1500 point मिल जाएंगे यांकि 50 extra मिलेंगे तो आपको so समझ कर अपना यहाँ पर captain और voice captain को चुनना है इस बाद का आपको ध्यान लखना है उसके बाद save करेंगे थोड़ा सा wait करेंगे और यहाँ पर इस तरीके से permission मागीगा आप इसको allow कर देंगे आप आपको बुला जाएगा payment करने के लिए तो आप यहाँ पर जो है payment कर देंगे तो यहाँ पर आपको cashback के भी offer मिलते हैं जैसे अगर आप amazon upi की तुरू payment करते हैं तो आपको 10 रुपे का cashback मिल जाएगा view all पर click करेंगे तो बहुत सारे अलग-अलग banks के आपको यहाँ पर offer दिख जाएगे अगर आप ज़्यादा पैसे यहाँ पर add करना चाते हैं तो आप यहाँ पर amount को enter कर देंगे जैसे 50 रुपे मुझे लगाने है पांच रुपे मेरा यहाँ पर match लगेगा बाखी 45 रुपे मेरे wallet में add हो जाएगे तो उसकी बाद हमें करना है add add करने के बाद आप थोड़ा सा यहाँ पर wait करेंगे अब आपसे बोला जाएगा कि आप जो है किसके दुरू payment करना चाते हैं गूगल पे फोन पे अमेजोन पे तो अभी हमें गूगल पे से payment करनी है हम select करते हैं गूगल पे थोड़ा सा हम wait करेंगे इस तरीके से यहाँ पर interface आजाएगा अब आपको यहाँ पर पेपर क्लिक करना होगा यस करना होगा उसकी बाद permission को allow करना होगा थोड़ा सा यहाँ पर wait करेंगे अब आपको सबसे पर अपना गूगल पे का UPI pin को enter करना है जो भी आपका UPI pin है तो चलिए हमने अपना UPI pin को enter कर लिया है उसकी बाद हम okay करेंगे थोड़ा सा आपको यहाँ पर wait करना है आपका प चीज़ यहाँ पर बताई जाएगे कि आपको यहाँ पर अपने Gmail ID को एंटर करना है तो जो भी आपके Gmail ID है Google ID है उसको आप एंटर करेंगे और submit कर देंगे Gmail ID अपडेट करने के बाद आप क्लिक करेंगे profile के उपर अभी हमने 50 रुपए यहाँ पर add किये थे अभी हमारा bullet balance 45 रुपए दिखा रहा है because हमने 5 रुपए का यह match लगाया है तो अभी हम आएंगे my matches के उपर जितने भी match आप खेलते हैं टीम बनाते हैं तो आपको यहाँ पर upcoming में दिख जाता है अगर आपको एक बार edit करना है click करेंगे team के उपर यहाँ पर जाँगे my team के उपर और यहाँ पर आपको pen का निसान दिखेगा click करेंगे और pen के निसान पर click करके आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि कौन से player खेल रहे हैं लेकिन यह आपको चक करना है 10 से 15 मिनिट पहले जब match start होता है जैसे साड़े तिन बजे match start होगा तो मैं यहाँ पर तीन बज कर 15 मिनिट ये 20 मिनिट पर अपने mobile phone पर एक alarm लगा दूँगा ताकि मेरे को ध्यान रहे कि यहाँ पर match है और मुझे अपने team को edit करना है उसके बाद जो player यहाँ पर नहीं खेलते हैं यहाँ पर लिखावा आता है कि announce हो चुका है इस तरीके से यहाँ पर आपको दिखिएगा कि announce हो चुका है और ये 10 से 15 मिनिट पहले आपको announcement वाले जो player है उसी को select करना है अमान करे चले कि कोई player यहाँ पर खेल नहीं रहा है उसको आप manage करके हटा सकते हैं और दूसरी player को यहाँ पर add कर सकते हैं उसके बाद next करेंगे और जो भी आपका captain और vice captain है दुबारा से check कर लेंगे और save कर देंगे save करने के बाद दूसरों आपके team यहाँ पर लग जाएगी और एक बाद का आपको ध्यान अकना है कि यहाँ पर आप match सुरू होने के बाद जो है अब आप अपने team को edit नहीं कर पाएंगे इस बाद का आपको ध्यान अकना है जब दूसरों यहाँ पर match खतम हो जाता है तो उसके बाद आपको कैसे चकरना है कि आपने कितना पैसा जीता है तो आप my matches में जाएंगे और यहाँ पर जो completed वाला column है इसमें आपको दिखेंगे कि जो भी आपने match complete कर लिये है उसमें आपको कितने रासी मिली है जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 25 रुपे मुझे मिला है यहाँ पर 25 रुपे मिला है 49 रुपीज मिला है और जिसमें आप हारते हैं उसमें यहाँ पर कोई भी पैसा यहाँ पर आपको नज़र नहीं आता है उसके बाद दुस्तों जो भी आप यहां पर earn करते हैं आपको पता कैसे करना है कि आपने जो earn करी है उसको withdrawal कैसे करनी bank account में उसके लिए आपको click करना है सबसे उपर profile की icon पर उसके बाद आपको जाना है my balance के उपर अब यहां पर जितना भी आपका account में balance रहेगा wallet में आपको यहां पर नज़र आएगा अब आपको इसको निकालने के लिए verify to withdrawal पर click करना होगा यहां पर आपका mobile number, gmail ID आपको नज़र आएगा अब आपको यहां पर अपना pen number को verify करना होगा verify के उपर click करेंगे अपना नाम, pen number, अपना date of birth और यहां पर photo को click करना होगा pen card की और submit कर देंगे उसी तरह किसे bank account को यहां पर verify करेंगे और अपनी bank account details को fill up करेंगे उसके बाद यह पैसा आपके account में directly transfer हो जाएगा अगर आप यह जानना चाते हैं कि आपको किस player के कितने point मिलते हैं तो आपको दुबारा profile के आकर पर click करना होगा उसकी बाद आपको click करना है how to play अब आप जो भी game यहां पर खेल रहे हैं उस game को आपको select करना होगा जैसे हमें अभी cricket game के बारे में जानना है click करेंगे अब यहां पर आपको fantasy point system के उपर click करना होगा अब आपको कितने point यहां पर दी जाते हैं run मारने पर 1 point voluntary माने पर plus 1 point 6 माने पर plus 2 point तो यहां पर आपको इस तरह के से पूरे के point system मिल जाते हैं कि baller की कितने point मिलते हैं fielding की कितने points मिलते हैं और other person के कितने point आपको मिलते हैं तो इस तरह के से आप बहुत ही आसाने से dream 11 में team बना कर पैसे कमा पाएंगे